स्वागत है आपका यूपी बुलेटिन में। मैं आप लोगों के साथ शालिनी पांडे। तो शुरू करते हैं आज की पहली खबर के साथ। पूरे यूपी में बहत्तर घंटे तक चलने वाली बिजली कर्मियों की हड़ताल का असर कई गांव और शहरों में देखने को मिल रहा है। यहां तक कि पश्चिमी यूपी के बागपत में 50 से ज्यादा गांवों में बिजली सप्लाई बंद हो गई है और बिजनौर में तो सैंतालीस बिजली घरों पर ताले लटके हुए हैं। कई लोगों के घरों में लगे इन्वर्टर्स ने भी जवाब दे डाला है। गुरुवार रात 10 बजे से बहत्तर घंटे तक की सांकेतिक हड़ताल जारी है और इस हड़ताल का पश्चिमी यूपी पर काफी ज्यादा असर देखने को मिल रहा है। कई जिलों के अलग-अलग स्थानों पर बिजली एकदम गायब हो गई है। लोगों को इससे काफी ज्यादा परेशानियां हो रही हैं। जहां एक तरफ यूपी के कई जगहों पर बिजली गुल है तो वहीं आम जनता जो है इससे काफी ज्यादा परेशान हो रही है। वाराणसी के वरुणा पार में लोग गुस्से में नजर आ रहे हैं और सड़कों पर उतर आए हैं। लोगों का कहना है कि बच्चों के एग्जाम्स का समय चल रहा है, ऐसे में बिजली पानी नहीं होने से परेशानी हो रही है। लोगों ने सड़कों पर उतरकर चक्का जाम किया। बोर्ड की परीक्षा के साथ साथ स्कूल में अदर एग्जाम्स भी हैं, जिस कारण लोग परेशान हो रहे हैं, बच्चे परेशान हो रहे हैं। यहां तक कि बिजली जाने के कारण घरों, घरों में पानी तक की कमी हो गई है। उत्तर प्रदेश के संभल के चंदौसी इलाके में आज एक बेहद दर्दनाक हादसा सामने आया। यहां एक आलू के कोल्ड स्टोरेज की छत गिरने से 10 लोगों की मौत हो गई है और 11 लोगों को बचाया गया है, जिसकी जानकारी डीआईजी शलभ माथुर ने दी। वहीं घटनास्थल पर परिजनों ने हंगामा किया और प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाया। तो वहीं कोल्ड स्टोर के मालिक और उसके दो साथियों पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। हादसे के बाद प्रशासन की तरफ से राहत और बचाव कार्य चलाया जा रहा है। इस पूरे मामले पर डीआईजी ने क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनवाते हैं।
देर पहले बताया था 25 लोग की मिसिंग की बात है, तो हमारे अब जो मिसिंग है एक्चुअली 25 की बजाय 24 है। जो एक अज्ञात था उसकी शिनाख्त हो गई है। 24 में से ग्यारह इक्कीस लोगों को रेस्क्यू किया गया था और 21 लोग के रेस्क्यू के उपरांत जो अभी हाल फिलहाल स्थिति है उसमें 10 लोगों की मृत्यु हो गई है। 11 लोगों का ट्रीटमेंट हुआ है, जिसमें से 6 लोग एकदम ठीक हैं और, अ, उनमें से, अ, 6 लोगों को, अ, उनको मेडिकल के उपरांत जो है प्राथमिक उपचार के बाद डिस्चार्ज कर दिया गया है। जो 5 लोग हैं उनको मुरादाबाद के अंदर, अ, ट्रीटमेंट किया जा रहा है हायर सेंटर के ऊपर। इसके अलावा 3 लोग अभी जो एकदम वर्तमान सूचना जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, 3 लोग क्या अभी हम लोग, अ, अभी भी मिसिंग मान के कार्रवाई कर रहे हैं और, अ, प्रयास ये है कि जैसा आप देख रहे हैं कि लगातार, अ, हम लोग का ऑपरेशन चल रहा है कि उनको भी, अ, जल्दी से जल्दी रेस्क्यू किया जाए।
एस यानी शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के पर्यटन मंत्रियों की दो दिन की बैठक शुक्रवार से काशी में आयोजित हो रही है और वहीं शंघाई सहयोग संगठन में एससीओ सदस्य के साथ केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी भी इसमें शामिल हुए और पर्यटन मंत्रियों की इस बैठक में आज रात रात्रि के भोज के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी इन लोगों के साथ शामिल होंगे। बनारस में आयोजित हुए खेलो बनारस में हिस्सा लेने वाले 70 खिलाड़ियों में से 20 को शॉर्टलिस्ट किया गया है। ये सभी पीएम मोदी से मुलाकात करेंगे। इसके अलावा इन सभी खिलाड़ियों को ट्रेनिंग दी जाएगी। इसकी इस ट्रेनिंग के अंदर ये बताया जाएगा कि जब ये पीएम मोदी से मुलाकात करेंगे तो उनसे किस तरीके के सवाल किए जाएँगे, किस तरीके से उन्हें जवाब देना होगा, तो ये सभी चीजें इस ट्रेनिंग का हिस्सा होंगी। अब बात कर लेते हैं अयोध्या में निर्माण होने वाले राम मंदिर की। राम जन्मभूमि में राम मंदिर का ग्राउंड फ्लोर जो है वो 70% बनकर तैयार हो चुका है, उसका काम पूरा हो चुका है। राम मंदिर के गर्भगृह में सभी स्तंभ जो है वो खड़े किए जा चुके हैं और मंदिर पर चढ़ने के लिए अब तक 24 सीढ़ियों का निर्माण भी हो चुका है। वहीं भक्तों को 32 सीढ़ियां चढ़कर रामलला के दर्शन होंगे। राम मंदिर का भव्य स्वरूप जो है वो दूर से ही अब दिखाई देने लगा है। दर्शन के रास्ते से ही निर्माणाधीन मंदिर का दर्शन कर दर्शनार्थी जो है वो भी काफी ज्यादा खुश नजर आ रहे हैं। राम मंदिर के गर्भगृह के तीन तरफ की दीवारें भी जो है वो खड़ी हो चुकी हैं और 20 फीट ऊंची दीवार मकरान सफेद संगमरमर के स्तंभ के साथ बड़ी ही भव्य लग रही है। आगरा के फतेहाबाद से बेहद चौंकाने वाला एक मामला सामने आया है, जहां एक युवक को पहले होटल में नौकरी का झांसा देकर बुलाया गया। जब युवक इंटरव्यू देने के लिए होटल में पहुंचा तब उसके वहां पर कपड़े उतरवाए गए, उसके साथ-साथ उसकी मा-, उसके साथ मारपीट की गई और उसके साथ-साथ जो उसके पास क्रेडिट कार्ड था, पैसे थे या उसके पास जो भी सामान था वो उससे छीन लिया गया और इन सभी चीजों का वीडियो बनाया गया। आपको बता दें कि जो ये युवक था, ये अंशुल नाम इसका था और ये नौकरी का एक विज्ञापन देखकर वहां पर होटल के अंदर पहुंचा था और इस विज्ञापन में एक नंबर लिखा था। जब इसने इस नंबर पे कॉल की तो एक युवती ने इससे बात की। उसके बाद ये कमरा न-, उस होटल के कमरा नंबर 201 में पहुंचा, जहां पर इसे 5-6 लोग मिले। इनमें कुछ किन्नर भी शामिल थे और उसके बाद इन सभी लोगों ने इसके साथ ऐसी हरकत की, इसे इंटरव्यू के झांसे, इंटरव्यू का झांसा देकर बुलाया गया और उसके साथ मारपीट की गई और काफी ज्यादा इस युवक को परेशान किया गया। फिलहाल पुलिसकर्मियों ने इस पूरे मामले की जांच की है और जो होटल के कर्मचारी थे उनको भी हिरासत में ले लिया है। गोरखपुर के बीआरडी मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी वार्ड में एक ताइवान की महिला को भर्ती कराया गया। मिली जानकारी के अनुसार ये बतौर चाइनीज टूरिस्ट जो है वो नेपाल से कुशीनगर आई थी और बताया जा रहा है कि उसकी जो दवा है वो ताइवान से चल रही थी। इसी बीच में इस युवती की दवाइयां खत्म हो गई तो उसके बाद उसे काफी ज्यादा जो उसकी मानसिक स्थिति थी वो बिगड़ गई, जिस कारण इसे अस्पताल में भर्ती कराया गया।
और जब इसे अस्पताल में भर्ती कराया गया तो उस दौरान ये जो महिला थी काफी ज्यादा परेशान हो रही थी और कई बार इसने अस्पताल से भागने की भी कोशिश की और इस फिर उसके बाद इसके परिजनों से कैसे भी करके बात कराई गई, तब जाके ये महिला थोड़ी शांत हुई और उसके बाद इसका इलाज किया गया। डिफेंस कॉरिडोर के अलीगढ़ नॉर्ड में अब बिना बारूद के ही आयुध रक्षा यानी आर्मामेंट डिफेंस उत्पाद बन सकेंगे। अंडला में बनाए जा रहे डिफेंस कॉरिडोर के पास ही इंडियन ऑयल का गैस रिफिलिंग प्लांट है, जिसमें घरेलू और व्यावसायिक यानी डोमेस्टिक और कमर्शियल दोनों तरह के सिलेंडर जो हैं वो भरे जाते हैं। इसलिए ये पहले से तय था कि यहाँ सिर्फ छोटे हथियार और उनके पार्ट्स ही बनेंगे और उद्योग विभाग ने निवेशकों से जल्द ही अपनी इकाइयों का निर्माण शुरू करने का अनुरोध भी किया है। संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय के controller of examination doctor Padmakar Mishra ने गुरुवार को अपने पद से इस्तीफा दे दिया। उनका आरोप है कि भ्रष्टाचार के आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई न होने से वो काफी ज्यादा परेशान है। दूसरी तरफ कुलपति ने परीक्षा नियंत्रक का इस्तीफा जो है वो भी स्वीकार कर लिया है। साथ ही प्रोफेसर राजनाथ को नया परीक्षक नियंत्रक भी बनाया गया है। ऐसे ही यूपी की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए हमारा यूपी बुलेटिन।